पचास सबसे बड़े यूटुबर्स को इकठा किया है और जो भी इस क्यूब में आखिर तक्टिक पाएगा वो अपने सबस्क्राइबर्स के लिए एक मिलियन डॉलर्स जीतेगा इन सब के सबस्क्राइबर्स कुल मिलाकर वन बिलियन है और यूट्यूब के इतिहास में पहली बार ये सब वन मिलियन डॉलर्स के लिए कंपीट कर रहे हैं रूल्स आसान है, ठीक है, कैमरा नीचे करो, लाइन बंद करो ठीक है अगर इस रेड लाइन पर पैर रखोगे, तो वन मिलियन डॉलर्स हार जाओगे इसलिए साउधान रहना, जो आखिर तक टिकेगा, वही जीतेगा ब्रो, मैंने स्क्विट गेम्स देखा है, वो एक रियालिटी शो जैसा है मुझे लगता है कि लोग मुझे टागेट करेंगे यहाँ ज्यादा देर दोस्त नहीं रह पाएंगे सबसे अची स्ट्राटेजी होगी अपनी एनर्जी बचाना, बस उस जीत की रखम के बारे में सोच तुम यहाँ रहने के लिए किसी और को इलिमिनेट करोगे मेरे सब्सक्राइबर के लिए बल्कुल नई, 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 चोड़ो मुझे नई, जै, जै, जानते हो न, जितने दुश्मन बनाओगे, उतना ही लोग तुम्हें इलिमिनेट करना चाहेंगे नई, नई, हम बस मजाग कर रहे थे वो पैसो के पीछे चुप रहा है, मुझे लगता है उसने तुम्हें मजाग को सीरिसली ले लिया देखो ये सभी यूट्यूबर्स कितने खुश हैं और मजे कर रहे हैं, इस वीडियो के एंड तक इनकी हालत ऐसी नहीं रहेगी आप सबने आज तक इन सारे क्रियेटर्स को इतने भूसल और एंटर्टेनिंग वीडियो में कभी नहीं देखा होगा और पहला चैलेंज शुरू होता है अभी परदा हटाओ, तुम लोग इसके लिए तयार नहीं हो पहले चैलेंज के लिए तुम सब कुछ देर के लिए क्यूब से बाहरा कर एक प्री थ्रो एटेंप्ट कर सकते हो अगर स्कोर कर पाए तो हम तुमारे एक सब्सक्राइबर को एक प्री साइबर ट्रक देंगे और तुम क्यूब में वापस आपाओगे लेकिन अगर मिस किया तो सब्सक्राइबर को कुछ नहीं मिलेगा और तुम एलिमिनेट भी हो जाओगे ये लोग इतने सारे साइबर ट्रक्स यहां पर लाए कैसे है लेकिन फिर मार्क रोबर ने ये किया जिमी पीस अरे यार बैग्राउंड में इन सभी यूट्यूबर्स को तो देखो प्रेशर बहुत ज्यादा है यह तुम्हारा सब्सक्राइबर नाम क्या है मैथियो इसे निराश मत करना तुम्हें जीत कराना होगा मुझे तुम पर विश्वास है सब तुम पर है मार्क क्या तुम अपने सबसे बड़ी प्राइन के लिए साइबर ट्रक्स जीत पाओगे या तुम दोनों को खाली हाथ लौटना पड़ेगा यह काफी निराशा जनक था लेकिन जीडियोन ने सोचा कि शायद वो थोड़ा बहतर कर सकता है यह क्या था अच्छी कोशिश दिए मैं एक सबस्क्राइबर खो दिया है काईज मैं यह कर सकता हूँ मैं एक बास्केट बॉल यूट्यूबर हूँ अगर तुम जाओगे तो मैं भी साथ हूँगा ठीक है चलो हे मेरी बारी है जंटल्मेन यह रहे तुम्हारे सबसे बड़े फैन नहीं नहीं देख सकता जेसर क्या तुम अपने सबसे बड़े फैन को निराष करने वाले हो साइबर ट्रक के लिए बदाई हो और शॉट्स बाकी है थांक यू जैसर हाला कि हर कोई इतना नसीब वाला नहीं था मैं तुम्हारी लिए साइबर ट्रक नहीं जीत पाया मैं हार गया क्या रग्स का फैन साइबर ट्रक घर ले जाएगा या फिर ये भी खाली हाथ जाने वाला है कमाँ कमाँ तुम कर सकते हो या बाथ है आई लव यू डूड आई लव यू टू बयारा और तीन बड़े यूट्यूबर्स को ये चैलेंज हारते देखने के बाद ये साफ हो गया था कि कोई और इसे आजमाना नहीं चाहेगा इसलिए मैंने सभी यूट्यूबर्स को सेटल होने का वक्त दिया इसे कहते हैं नोटों की पारिश लेकिन ज्यादा वक्त नहीं बीता जब सेटल होना बोर होने में बदल गया और फिर बोर होना मूर्खता में पता नहीं ये ऐसा क्यू कर रहा है लेकिन टेक्निकली ये बाहर नहीं है उसने रड लाइन को नहीं छुआ फुटेट चेक करते हैं क्या उसने से छुआ अब तक चार यूट्यूबर्स क्यूब छोड़ चुके हैं और अगला चालेंज शुरू करने से पहले हम चाहते हैं कि कुछ और बाहर निकले दूसरा चालेंज तब शुरू होगा जब एक और बाहर निकलेगा बचाओ बचाओ बस करो हाँ बोलो क्या कह रही हो अब सिर्फ 45 बचे हैं मुझे दूसरे चालेंज की तयारी करनी है मैं बस अभी आया और तयारी से मेरा मतलब था फर्श पर बिखरे हुए एक मिलियन असली डॉलर्स को उठाना और अब जब फ्लोर्स साफ हो गया है क्या आप लोग दूसरे चालेंज के लिए तयार है ठीक है मैं चाहता हूँ कि तुम सब खड़े हो जाओ आप देख सकते हैं कि फर्श पर डॉट्स हैं पाँच के ग्रूपस में इसका मतलब मैं चाहता हूँ कि आप सब पांच-पांच के ग्रूपस में बढ़ जाओ और उसके साथ ही अपने ग्रूप के लिए एक कैप्टन भी चुनना वो कौन होगा जिसे इस अगले चालेंज में इम्म्यूनिटी मिलेगी मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा तीम ध्यान से चुनना बता होने वाला हमें पांच के ग्रूप में अगर हमें एक दूसरे के खिलाफ होंगे तो मुझे दूख होगा ठीक है तो हम पांच लोगों के तीम है अब इतना ओवर थिंकिंग कर रहे हैं कि मैं आपको बता भी नहीं सकता है क्या तुम पांच इक ग्रूप में हो प्लीज ये फैसला तुम्हारा है मैं कुछ नहीं कहूंगा अपना कैप्टन कैसे चुनोगे हम इसके बारे में सोच रहे हैं किसकी स्केच क्या तुम्हें इस पर भरोसा है हाँ है मुझे इस पर पूरा भरोसा है ठीक है अब आप देख सकते हैं कि मेरे मिनियन्स हर एक टीम कैप्टन के लिए एक टेबल ला रहे हैं और इन टेबल्स पर जो है शायद आपने उसे पहले भी देखा हूँ कैप्टन्स मैं चाहता हूँ कि तुम कपड़ा हटाओ और अगला चैलेंज रिवील करो यहां हैं चार कुकी और हर कैप्टन को यह तै करना है कि उनकी टीम में का कौन सा यूट्यूबर कौन सी कुकी काटेगा अगर कुकी टुटी तो वह एलिमिनेट होंगे और जिन लोगों को यह नहीं पता इन्हें कौन सी कुकी मिलती है उसके आधार पर या तो यह बहुत आसान होगा या लगभग नामुमकिन नीको, कुकीज को बाटने का वक्त आ गया यह मेरी जिंदगी का सबसे बुरा दिन है तुम स्केच को कौन सा दोगे तुम ऐसा नहीं कर सकते है यह तो गलत बात है यह ना इंसाफ है तुम ऐसा नहीं कर सकते है लेकिन कैप्टेंस को अभी भी आठ और अम्बरेलास बाटने थे अम्बरेला मिलेगा माइकल को तुम्हारे पास अम्बरेला कैसे आया मैंने का हमाइक कर लोगा अम्बरेला मुझे दीजिए बहुनें की तीम के लिए किया तुम इसे अम्बरेला दे रहे है वो करने में काफी आजानी होगी तुम पर भरोसा है, गुड़ लग ओ नहीं, तुम्हारे पास अम्ब्रेला कैसे आया? बैड लग, तुम कर लोगे, तुम कर लोगे लेक्सी को मिला अम्ब्रेला मुझे अम्ब्रेला मिला लाइए कर सकता हूँ यह दुनिया कितनी बुरी है, सच में पोकेमेन, मुझे तुम पर विश्वास है तुम कर लोगी, दिखा दो सबको सबको बता दो कि तुम किस मिटिकी बनी हो टाइमर शुरू करो ठीक है, दस मिनट का काउंटडाउन शुरू हो गया है अगर तुम शेप को नहीं निकाल पाए तो एलिमिनेट हो जाओगे मुझे लगा टीम कैप्टन होने का मतलब मैं कोई चैलेंज करके टीम को जीतने में मदद कर सकूँगा लेकिन मैं बैठा हूँ और मेरी टीम भुगत रही है वो इसे ट्राइंगल मिला इसका टेस्ट तो अच्छा है इसी पीजी दस मिनिट इसके लिए बहुत है मैंने भी यही सोचा था लेकिन कुछ ही समय के बाद ये हुआ येस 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 कमोन स्केची लेकिन ये सब के लिए इतना आसान नहीं था जैसे लोगन पॉल को बिला एक स्टार और पोकी मेन को इन में से सबसे मुश्किल शेफ ये तो बीच से टूट गया लेकिन आसान शेप्स वाले लोग ज्यादा प्रोग्रस दिखा रहे थे रिकु ने स्टार निकाल लिया लेट्स गो येस बहुत बढ़िया मेरी टीम बेस्ट है क्यों गई चलो करते हैं चलो लोगन तुम्हारी कुकी सबसे ज्यादा डिस्गस्टिंग लग रही है तुम ही मुझसे ये करवा रहे हो मुझे अपने लोग एंग के लिए एक मिलियन जीतने हैं बढ़िया बढ़िया तुम कर सकते हो शाब बाश येस येस केच येस, येस, येस मेरा पहला शही दिपाहिझ हो गया, हो गया ओ ये कितना मुश्किल है I hate you, Jimmy ठीक है, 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 रुको, है, सुनो, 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 सुनो तो संभल के, संभल के, है, एक सरलोग इहीं हारते हैं ये पाट सबसे मुश्किल है तुम है तुम बहुत बड़े दोके बाज हो क्या हो गया इसने मुझे दोका दिया तुम इस पर भरोसा है है मुझे इस पर पूरा बरोसा है डिसे सबसे कम्जोर आंख वाले इनसान को सबसे मुश्किल शेप दिया हैं और इसी के साथ दूसरे चैलेंज में एलिमिनेट हुए हैं कोलभी और रग, माइकल रीज, फेडे, अजी, लेक्सी, और मैट बैट, बहुत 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 शुक्रिया, असली कमाई तो वो दोस्त है, जो हमने रास्ते में बनाए, और यह कोई थोरी नहीं है, रेटायर्मेंट शुरू, मैट रेटायर्मेंट ले रहा है, हमने जेसलाट, पोकी मेन और माथ्सू को भी खो दिया, और अंत में, अफकोर्स, स्कैच, आने के लिए शुक्रिया, थैंक्यू सो मच, क्या तूम इससे हाथ मिलाओगे, वो, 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 यू, लव यू, लव यू होटा हो किया है, और मैं जीतने वाला हूँ, अगले चैलेंज की तयारी करते वक्त, मैंने बच्चे 34 यूट्यूबर्स को अपना मनोरंजन खुत करने दिया, हमें गेम खिल सकते हैं, उस लाइन के कितने करी पॉंच सकते हैं, बोटल कैप्स यूज कर सकते हैं, सही संजे, बोचीजडाब के फेवरिट क्रीटोस को एंटेटेन कर रही है, वो है बॉटल कैप्स, एक सेकर यह देखो, यह देखो, अब इसे देखना बच्चु, अब इसे देखना बच्चु, प्रेकर दिखाया, कबाद है, यह सब से बैस है, सब से बैस, ठीक है, बस बहुत हुआ यह सब, दीसरे चैलेंज के लिए, मैं चाहता हूँ कि तुम सब दो-दो के ग्रूप्स बनाओ, और अपने हाथों को डग टेप से बांध लो, सोच समझ कर अपने पार्टनर को चुनना, मैं इसकी वेडिंग में बे कर रहे हैं क्या, हाँ, बिल्कुल हमें लॉक कर रहे हैं, पता नहीं क्यों, हर किसी ने अपने सबसे करीबी दोस्त को पार्टनर बनाया, उन्हें लग रहा है कि वो टीममेट्स बनेंगे, लेकिन देखा जाए तो Mr. Beast के वीडियो में ये स्ट्राटिजी सबसे बेस्ट नही है, अब हाथ थाम कर चलना है या बस में कर रहे हैं, अब जब सबने पार्टनर चुन लिया है, फ्लोर अपडेट करो, उसे यहां लाओ आराम से, तुम जिसके साथ भी बंधे हो, हम तुम्हें अलग करेंगे, और तुम्हें एक दूसरे से मुकाबला करना है, जाएंट जे तो मुझे लगता है कि पहले तुम्हें ही जाना चाहिए, टेप निकल चुकी है, चलो देखते हैं घर कौन जाएगा, ओ, सोचो यह पहले ही टरन में गिर गया तो, ओके, जब तक उपर नहीं रखते, बारी खत्म नहीं होगी, अब जाहिर है कि हमारा प्लान था दुनिया क सबसे बड़ा जेंगा गेम रखना, लेकिन टावर इतना उंचा हो रहा था, कि वहाँ सीडियों से भी नहीं पहुचा जा रहा था, आज तक कभी इतनी हिलने डूलने वाली सीड़ी नहीं देखी, और क्यूंकि टावर की हाइट और नहीं बढ़ सकती थी, धीरे-धीरे उन वो, नहीं, ये तो गलत है, जेजे सावेच, एट गंटा जेंगा खिलने के बाद ये मिला, क्या कहें, पता नहीं क्या हो रहा है, वो डूबा, और फिर मुझे भी ले डूबा, यकीन ही नहीं होता, तुम सब बोट कर सकते हो, क्या लगता है, जेजे का इसे बहार ले जाना फैर था या नहीं, जिससे लगता है, ये फैर था, वो राइट जाए, जिससे लगता है, ये फैर नहीं था, वो लेफ्ट जाए, काश उस तरफ और ज्यादा बुरे लोग होते, ये गलत है, बिल्कुल गलत है, जमता ने फैसला कर लिया, KSI बाहर और AJ अंदर, अब सिर्फ 33 यूट्यूबर्स बचे है, तुम्हें वो फेर लगा, हाँ, यही तो गेम है, मैं तुम्हें ऐसे उठागर, यह क्या करें हो, मैं बस यही कह रहा हूँ कि यही तो गेम है, जीम प्राइम, हम जीतेंगे, लोगन भार देना भाई, क्योंकि पिछले गेम में घंटो लग हम लेकर आगए, नॉर्मल जेंगा, मुझे माफ करना, अपना पहला ब्लॉक निकालो, चलो शुरू करें, ओके, गेम्स तुरंथ ही शुरू हो गए, और हम तेजी से आगे बढ़ रहे थे, देखते ही देखते ही चीजे कंपेटिटिव होने लगी, यह तो तुमने कमाल ही क जीता तो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि वो आगे बढ़े, यह चालेंज जिस तरह से काम करता है, उसकी वजह से कुछ क्रियेटर्स ने गलती से खुद को अपने सबसे करीबी दोस्त के साथ जोड लिया था, और इसलिए, यह मेरी वेडिंग में बेस्ट मैन था, जहां कम साक्रिफाइस करने के लिए भी तैयार थे, मैं रोने वाला हूँ, सच्चे दोस्तों के लिए हम UK वाले इतना तो कर ही सकते हैं, सबको सेलफले सोना चाहिए, मैंने तो क्या जिया, एक बात बताओ, तुम ही खेलो, इसी बीच, जेंगा टावर्स बहुत बड़े हो गए वो उपर से नहीं निकाल सकती, वो, अगर उनके आसपास जोर से सास भी लो, तो वो गिर जाएंगे, और हारने वालों के सब्सक्राइबर्स वन मिलियन डॉलर्स खो रहे थे, नहीं, आसपास भी नहीं था, ये नहीं हो सकता, वाजा आ गया, मैं हार गया, जेंगा मैं हार हाँ, रुगो, रुगो, पाउड डिलिवरी जॉब्स और एक के बाद एक लगातार, पढ़िया खेला, एलिमिनेशन के बाद, हम इस चैलेंज के अंतिन छोर पर पहुँच चुके थे, सीधे होट पर लगा, मैं ये एक मिलियन जीतूंगा, तुम्हारे पास सिर्फ एक ही म कोई बाद लूगन, वो इतनी दूर इंडिया से यहाँ और तुम्हे उसे ऐलिमनेट कर दिया, काफी मज़ा है भाई, हम टी सीरीज के आगे निकल गए, क्या कहोगे, तेखो कोई भी टॉप पे हो, यूट्यूब कम्यूटी की बात है, तो बाई, रिस्पेक तो बनती है, तो बाई, रिस्पेक्ट दो, क्या बाई, तुझे दोज़ार चॉटा से देह रहा है, मैं तो बहुत गोशे, काश तुम जीत जाते, जो आखरी टावर बचा था, वो हमारा अब तक का सबसे कंपेटिटिटिव गेम साबित हुआ, खीचो उस पीस को, इन दुनों का गेम ब तुम कर सकते हो, कमाँ, नहीं, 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 चैलेंज थ्री ओफिशिली खत्म हुआ, और अब चलो बिस्तर लेकर आओ, ओके, सब के पास बेट्स हैं, हम फोर्थ चैलेंज के लिए कल सुभा मिलेंगे, और इसी के साथ इस चैलेंज के पहले 24 घंटे पूरे हुए, और यूट्यूबर्स बागई में एक मिलियन डॉलर्स कैश के पास सो रहे हैं, और हो सकता है कि इस वीडियो के अंग तक ये पैसे आपको मिले, हेयो, गुड मॉर्णी, लो गैंग, क्या चल रहा है, ओ माइग, पुरानी आदे ताजा हो गई, मुझे गूस बम्स आ रहे है, ओ मतलब गुड मॉर्निंग, मैं अपने सुप्स्क्राइबर्स के लिए पूरी मेहनत करूँगा, गुड मॉर्निंग, मेरे पास तुम सबके लिए एक सप्राइज है, हमारा परिवार यहां है, तुम्हारे परिवारों से भी बहतर है, और आप में से जो भी नहीं जानता कि मे यहां लाइन हुआ, यह यहां बहुत लेट आया है, और मैं तुम लोगों को उप्शिन देना चाहता हूँ, क्या तुम चाहोगे की स्पीड अंदर आए, और तुम सब के साथ इस कॉम्पेटिशन में हिस्सा ले, या फिर तुम चाहते हो की अपने प्लेन में बैटकर पैसले की कड़ी आ गई, अगर इसे खेलने देना है तो लेट में जाओ, अगर नहीं देना है तो राइट में, जाओ वापस उस प्लेट पर, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है कि यहां पर हो गया रहा है, ठीक है पैसला हो गया, स्पीड वो नहीं चाहते कि तुम खेलो, चीक है, तुम सब इसका चहरा आगरी बार नहीं देख रहे हैं, कभी न कभी तो बाहर आओगे, मुझे तुमारे चहरे याद है, इसके बारे में सोचना चाहिए था, अब तो हम गया है, और अब हमारे फॉर्थ चैलेंज को लेकर आओ, कहिए स्पीड ही तो नहीं है, इन् लगभग तुरंथ ही, सब को समझ में आने लगा कि अगला चैलेंज क्या था, क्या लगता है, इन ब्रीफ केस में क्या है, इलिमिनेशन और सेफ वाले बॉक्से, हावी मिंडल को लेकर आओ, प्लीज, और ये जानती हुए कि पिछली बार जब हमने ये खेला, फैंज ने इ सबस्क्राइबर्स हैं, वो यहां आ जाएं, किसके सबसे ज्यादा है, मेरी तरफ देखना भी मत, लोगन सबसे ज्यादा तुम्हारे ही है, इससे पहले कि मैं रूल समझाओं, तुम्हें एक कंपेटिटर चुनना होगा, मैं तुम्हें चुनता हूं, सैम, ठीक है, अब मैं चाहूंगा कि तुम्हें एक ब्रीफ केस चुनो, कोई भी नंबर, मैं लूंगा लगी नंबर 11, इसमें से साथ ब्रीफ केस में लिखा है, इलिमिनेटर, बाखी के 10 सेफ हैं, लोगन अपने ब्रीफ केस के अंदर जाकेगा, और फिर सैम को ये तै करना है, कि क्या वो इससे स लगने देगा, और इस गेम का नाम है, स्टील और नो स्टील, ये विनाबाद, अवी कमाल करे, इसे कहते हैं होस्ट, ये केस, सेफ नहीं है, अरे बाबर, क्या तुम्हें इसकी बात पर भरोसा है, बिलकुल नहीं, ये सब क्या चल रहा है, मैं तो स्टील करती, स्टील और नो स्टील, मैं स्टील करूंगा, तुम स्टील करोगे, क्या सैम ने सही फैसला लिया, अब तुम कि खेलता रहेगा, जब तक कोई उसे अपना केस रखने नहीं देता, अब तुम किस के खिलाप जाओगे, काई, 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 तुम्हें कौन सा नमबर चाहिए, लोगन, काई यहां देखो यह सेफ नहीं है तुम्हें लगता यह सच बोल रहा है मैं इसे स्टील करूंगा अभी बताता हूं क्यों इसने कुछ पूछा तक नहीं बचपन से लोगन को देखते आ रहा हूं जब से उसने यूटूब शुरू किया था ऐसे वक्त में वो क्या करता है मु लडविक, क्यों मुझे क्यों नए लोगन तुमने कहा कि तुम्हारा दिल तेजी से धक रहा है किया तुम यह यह सेंसंग गएलकसी êts effectively रिंग पहन सकते हो और लड़ी क्या तुम यह रिंग पहन सकते हो आ कोई बाहन तुम दोनों को ट्रैक कर अंञे जस बीच ही एक दूसरे को धोका देने की कोशिश कर रहे होंगे, हम सामसंग गालक्सी Z Flip 6 के जरिए इनकी हार्ट रेट ट्रैक करेंगे, लोगन की हार्ट रेट है 106, लडविक की 87, मैंने जो देखा उससे फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं चाहता हूं, तुम ये केस रखो लडविक का स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है, क्या, मुझे स्ट्रेस हो रहा है क्योंकि उसने कहा कि मैं ये केस अपने पास रखो, मुझे लगता है उसे वो केस रखने देना ही सबसे अच्छा होगा, गेस करना मुश्किल है, मैंने नहीं देखा, मैं इसे रख लूँ, इस इसे कहता है प्रेशर बिल्ड करना, स्टील और नो स्टील, लोगन पॉल इस सेफ है, मैं तयार हूँ, मैं तयार हूँ, मेरे लिए सिर्फ एक ही जैसा, केस 14, हमें इसे देखने की जरूरत नहीं है, मैं इसे स्टील करूँगा, मैं 27 घंटे ट्रैवल करके यहां आया हूँ, देखते हैं तुम्हारी, मैंने तरंग लाई या नहीं, ओमाइगा, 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 यह लो अपना लखी केस, सब 23 घंटे, अच्छा है, एलिमिनेशन वाले केसिस नहीं कर रहे है, मेरा तो दिल ही तूट गया, बस घर लोटते समय कैंगरू से मट टकर मुझे थोखा दिया गया, सच मेरे, यकीन नहीं होता, मुझे जूट नहीं बोलना, केस खोलते बद उसकी आँखो में नहीं देखुगे, ओ गौड, एलिमिनेशन लिखा है, मैं सच कह रही है, मुझे लगता है, वो अक्टिंग कर रही है, ओ, स्टील, और नो स्टील, स्ट 152 तक गई थी, ये एक शैतान है, और भले ही उससे जूट बोला गया था, वैलकरी खुद उस खेल को खेलने से डरी नहीं, अब सिर्फ दो एलिमिनेशन और थ्री सेफ केस बाकी है, तब उसके पास धोका देने का एक और मौका है, ये देखकर मैं शॉक्ट हूँ, यकीन न पहले तुम सब देगा, ये हैं वो चार बचे हुए कंटेस्टेंस, अब सिर्फ दो सेफ और दो एलिमिनेशन केसिस बचे हैं, मैं जाता हूँ, जब तक वो ब्रीफ केस चुन रही है, मार्किस, तुम्हारा सामसंग गैलक्सी Z Flip 6 के बारे में क्या कहना है, इसके लिए सबस Z Flip 6 अगर इसमें इलिमिनेटेड लिखा होगा, तो ये दोनों ही आगे बढ़ेंगे MKBHD पर भरोसा कर सकते हैं इसे जूट बोलना नहीं आता, और ये वो दो बचे हुए केसेज हैं, खोलो इन है, ये दोनों सेफ हैं, और उन साथ के निकलने के बाद, अब सिर्फ ये दस बचे हैं, और इन में से सिर्फ एक ही अपने सबस्क्राइबर्स के लिए 1 मिलियन डॉलर्स का प्राइस जीत पा अब यहां से गेम और मुश्किल होने वाला है, क्योंकि हमें अपने साथ ही उनको इलिमिनेट करना पड़ेगा, और ये दुख की बात है तुम ये रिस्क लेनों को तयार हो, हाँ, बिल्कुल, हम कर सकते हैं, हम कर सकते हैं, काय, क्या तुम इस पर भरुसा कर सकते हो, हाँ, बिल्कुल, हाँ, और मुझे भी, तुम दोनों एक साथ क्यो हो, हमारा बांड अच्छा है, तुम दोनों की आपस में जम रही है, हाँ, क लगता है क्या हो रहा है मुझे गैस की स्मयल आ रही है यहां पर एक कपड़ा रखा है हाँ जिमी क्या यह एक चीजों को छुना बंद करें मैं पूछा तुम से ठीक है सब लोग अपनी आँखों पर से पट्टी हटा दो ओ अब तक तुम सब समझ ही गए होंगे कि यह हैं एक अब समझा इसी चलेंज में तो अब तक सिर्फ अंडे टोस्ट और सीरियल बनाया है हम पहले भी कुकिंग टीम में थे और हमारे थे जो किया वो वापस मत करना हम यहां तीन जजिस को बुलाएंगे वो तुम सब के खाने को एक से लेकर दस के बीच वोट करेंगे जिन तीन टीम्स को सबसे ज्यादा रेटिंग्स मिलेंगी वो आगे जाएंगी और सबसे कम रेटिंग्स वाली दो टीम्स बाहर जाएंगी हमारे पहले जज़ को बुलाओ जोई चेस्टनाट अरे वाव यकिन नहीं होता तुम्हारे खाने को जज़ करने के लिए दुनिया के सबसे पैस्टीटर से भैतर और कौन हो सकता है खाने के सबसे ज्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तोड़ने के लिए इन्हें गिनीज से एक वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है और अब हमारी दूसरी ज़ज मिरांडा कॉस ग्रोफ हमारा तीसरा और आखरी ज़ज उसे बाहर लाओ इंट्रोड़क्शन की ज़रूरत नहीं है आई शो स्पीड अब शुरू हो चुका है आप लोग जो चाहे वो बना सकते हैं ये समय तुहरी सोच से कहीं ज्यादा तेजी से बीच जाएगा और तो और आपके डिश जच किये जाएंगे टेस्ट, क्रियेटिविटी और प्रेजेंटेशन के आधार पर रेस शुरू हो चुकी है देखते हैं कौन क्या बनाता है आए काली में उसके बड़े भाई स्पैंसर को ये स्पैगेटी टाकोस बहुत पसंद थे स्पैगेटी टाकोस के साथ टुम दोनों क्याना रएख हम्टा बना रहा है हम बना रहे हैं कॉड़ेन ब्लीव और ये फ्रेंच डिश हैं तुम दोनों क्या बना रहे हो चौकलेट्के थोड़े मैख औंगेशicks लग गई, लगई, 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 बहुत सोच लगई मैं Spanish Tortilla बनाने की कोशिच कर रहा हूँ और वो Fridays बनाने की हम दो देशो को एक साथ ले आ रहे हैं, जिससे जंग होगी, आरे बापने, ओ माई गॉड, ये तो अभी से अच्छा लग रहा है, सिर्फ प्याज और कुछ मसाले हैं इस आपनी को सिखाया है खुद Gordon Ramsay ने, तो बेसिकली सिर्फ चार स्लोट्स बचे हैं इनके अलावा ये एंबरेसिंग होगा अगर दो लड़किया कुकिंग के लिए एलिमिनेट हो गई तो, हम कुकिंग के अलावा भी बहुत कुछ करती हैं तो हम डिजर्ट के लिए चॉकलेट कवर्ट स्ट्रॉबेरिस बना रहा हैं इसके पेट से आवाज आरी सब कुछ नीचे रखने के लिए तयार हो जाओ ओके, ओके, प्लीज, प्लीज, प्लीज अच्छा लग रहा है ये तो, उन्हें चीज पसंद है यो, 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 ब्रो, सैंडविच को पकड़ो ना वन मिलियन डॉलर्स डाउ पर लगे हैं थ्री, टू, वान इस फैसला बताएंगे, मैं स्टार्ट करता हूँ, ये बहुत अच्छा थो, वो, नाइल, वो, वो, काफी बड़े नंबर, वो, तुम्हारा टोटल स्कोर है, 26, वो, राइट, क्या तुम दोनों तयार हो, हम थोड़े डर तो गए थे लेकिन, अपनी डिश लेकर आँ, चीक तुम्हारा फैसला, ये बहुत दिलिशियस था, जोई, मुझे पसंद आया, स्पीड, ये रियाक्शन देखकर, मुझे लगता है, तुम थोड़े कम पॉइंट्स देने वाले हो, मिरा अंडा, तुम बताओ, नाइन, येस, थैंक यू, क्या तुम रोने वाली हो, मत करो, मत स्पीड, खाने को वोट करो, तुम उस तरफ घुम जाओ, स्पीड, एए, एए, फोकस, चलेगा, कोई बात नहीं, इसका टोटल भी 26 है, तुम पागल हो, ब्रो, तुम ऐसा ही, दस-दस नहीं बता सके, तुम्हें खाना पसंद हो, तुम्हें निकाल लो गुस्टा, हाई औ वरे पासे दो फेमस, दो वन एन उनली, स्पेंसर के स्पेगिठी टाको, यहाँ, यहाँ बीच में कौन बैठा है, स्पीड, आईशो स्पीड, दुनिया का सबसे बेस्ट फुटबॉल प्लेयर कौन है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, रोनाल्डो, रोनाल्डो पास्ता, यह आपके लिए उससे जदा मत बताओ, उससे जदा मत बताओ, लास बट नॉट लेकर आओ, वो रेकोर्ड का टावर, रेकोर्ड टावर, जब इसे खाओगे, तब महसूस होगा, ओ माइग गॉश, ओ माइग गॉश, ओ माइग गॉश, पदा नहीं दोस्तों, मैं खत्म कर रुको, रुको, गीन, ठीक है, तो, मिरा अंडा, ओ, अहां, यह सच में बहुत अच्छा टाकोज है, मुझे शो पसंद आया, लेकिन असली बात तो, खाने की है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तू, वान, स्कोर दिखाओ, ओ, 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 कोई बात नहीं, ठी है, अपनी डिश दिखाओ, हमने एक क्रीमी चीकन और टोमेटो पास्ता बनाया है, इस डिजर्ट के लिए, इंस्पिरेशन डैट से मिली है, जो हमारे साथ नहीं है, मतलब इस कमरे में नहीं है, ऐसे तो जिन्दा है, ओ, यह पागल है, यह बहुत ही एक्स्क्विजिट है, जैसे मुझे कोई लेमन घुसा मार रहा है, खुद को ही घुसा मार रहा है, यह काप एच्छा है, मैं यह लिटा देता हूँ, वाओ, वाओ, कहना पड़ेगा, फीस्टिबिल्स और स्ट्रॉबेरी इस का टेस्ट अमेजिंग है, हाँ, जो भी वीडियो देख रहा है, उसे वालमार्ट जाकर खरीदना चाहिए, इसके बाद मैं वहीं जाओंगा, मुझे यह और खाने है, मुझे यह पसंद आए, मैं इन्हें और करना पसंद करूंगा, स्पीड, सॉरी मैं बीच में बोल रहा हूँ, लेकिन इनका टोटल स्कोर होता है 16, मतलब वो दोनों एलिमिने स्कोर था, रुको, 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 र तोड़ा करते थे क्या तुम्हें अच्छा लगेगा अगर मैं तुम्हें प्राइम को प्रमोट करने दू बिलकुल प्राइम इतियास में सबसे तेजी से बढ़ने वाली बेवरेज है जो अवे लेबल है वाल मैट में मैं हैरान हो लेकिन नहीं भी उम्मीद है मुझे बापस अब आज की आखरी डिश ये है क्ट्रेडिशनल इस्पैनिश टोटीला बुरा नहीं है हाँ जजज स्कोर देने के लिए तैयार हो यस थ्री तू वान स्कोर दिखाओ ओके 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 इसका टोटल है 22 मतलब तुम दोनों इलिमिनेट हो गए ओके बहुत मजाया इसी के स सिर्फ पांच कंटेस्टेंस बचे हैं कंग्राइचुलेशन्स तुम में से एक वान मिलियन डॉलर्स जीतेगा अपने सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत मजायेगा वन मिलियन डॉलर्स के साथ मैं एक चैलेंज रखूंगा मुझे ढूंडो और धेर सारा पैसा जीतो मैं जितने ज्यादा लोगों को खाना दान कर सको उतना दान करता जाऊंगा हम सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ही कूल चेस इवेंस रखेंगे मैं स्टूरेंट्स के आठ डिगरी की फीज भरने में मदद करना चाहूंगी मैं साथ मॉरक्को में स्कूल्स अब खोलना चाहूंगा इससे बहुत लोगों की जिंदगी बदल सकती है ये हैं आखरी पांच ये बेबी जब हमने शुरुवात की तब क्यूब कुछ ऐसा दिखता था और अब सब इस पैसो के बॉक्स में फिट हो गए अब आखरी चैलेंज शुरू करने से पहले सब लोग ज़रा यहां पर देखो परदे खोल दो ये यूट्यूब द्वारा बनाए गए असली प्ले बटन्स है जो भी जीतेगा उसे इस टूर्णामेंट में पार्ट लेने वाले सभी क्रियेटर्स का प्ले बटन भी मिलेगा क्या? जैसे कोई अपने दुश्मनों के सार इकठा कर रहा हूँ ठीक है आखरी चैलेंज को पेश किया जाए हर राउंड के शुरुवात में सबकी आँखों पर पट्टी होगी और मैं इन ब्रीफ केस को आपस में शफल करूँगा चार में कुछ भी नहीं है और एक के अंदर वन मिलियन डॉलर्स का चेक है आखों के पट्टी उतारो, आकर एक ब्रीफ केस उठाओ और अपने अपनी जगह पर वापस लोटो ठीक है, सब लोग अपने ब्रीफ केस के अंदर जाख के देखो और अब जब हर कोई जाता है कि उनके पास क्या है मुझे पक्का यगिन है कि पैसे इन में से किसी के बास है दोनों लड़किया क्यों तुमारे एक्स्प्रेशन से यह थोड़ा सा अग्रेसिव है ना? वो चार्ज ले रहा है क्या वो चार्ज इसलिए ले रहा है क्योंकि उसके पास जिरो डॉलर्स है और उसे वोट आउट नहीं हो ना? हो सकता है यहां बहुत तुनाव है मुझे लगता है कि इसी के पास वो पैसे है वो सबसे जदा कॉन्फिडेंट है लेकिन वो सब छुपा रही है पैसे उसके पास है यह तुम्हारे पैसे मेरे पास है तो तुम कहरी हो कि तुम्हारे पास वन मिलियन डॉलर्स है वो एक मिलियन मेरे पास है ओके मुझे लगता है तुम्हारे पास नहीं है और तुम ये कैसे कह सकते हो? क्योंकि मुझे पताए कि उसके पास $0 है और उसे गेम में टिकना है तुम्हारे हिसाब से उसका brief case खाली है वो जूटी है तो तुम उसे vote नहीं करोगे वो ये confirm करना चाहती है कि वो दूसरा राउंड खेल पाए लेकिन उसके पास पैसे नहीं है फैसला लेने के लिए अब सिर्फ पांच मिनिट बचे है अगर मुझे नहीं पता कि सब के पास क्या है तो मुझे लगता है कि हमें टीम्स में खेलना चाहिए हम टीमेट्स थे हम टीमेट्स थे तुम्हारा टीमेट बाहर हो तो हमारे लिए सबसे आसान फैसला ये होगा कि हम निक को निकाल दें हमारे चांसे बेटर हो जाएंगे अगर मैं बिना इंफरमिशन के खेल रहे हूँ हूँ तो मैं मुझे वोट करना चाहिए मुझे लगता है मैं अलेक्स को बोट करूँगा मैं तयार हूँ मुझे पाता उसके पास बोबन मिल्या नहीं है काफी रस्की है सब लोग यहां पर अच्छे हैं लिकिन ना रूस के हिसाफ सखे लोगा ये पहले भी जूट बोल चुकी है हां पर तुम जूट बोल चुकी हो पहले रौंड के लिए बहुत रिस्की है ना एक मिलियन टॉलर जितने के लिए रिस्क तो लेना ही पड़ेगा अगर फैसला गलत हुआ तो वो जीत जाएगी तुम लोगों को लिखना शुरू करना चाहिए कि किसे बोट करना चाहोगे ठीक है देखते हैं आपने किसे बोट किया पहला बोट गया है जेडिन अनिमेशन्स को दूसरा वोट मिला है लडविक को और तीसरा वोट मिला है एमिक्सम को चौथा वोट मिला है जेडिन को मैंने तो कोछ और आखरी वोट मिला है लडविक को वो तो टाय हो गया है तो हम तुम सब को एक मिनिट और देंगे तुम तीनों को इन दुनों की सफाई सुननी होगी और फिर दोबारा फैसला लेना होगा बताओ इन्हें तुमें वोट करना चाहिए या नहीं ये वोटिंग मेरे लिए थीक है तुमारे पास वन मिलिन डॉलर है तो खुद को वोट कर सकती हो शाय तुमने खुद को वोट किया है नहीं मतलब लडविक ने खुद को वोट दिया है पैसे उसके पास है अगर ये सच है तो मैंने किसे वोट किया होगा मुझे लगता है कि तुमने वोट तो तुम्हें कैसा लग रहा है? दूसरा वाला तो पढ़ो. मुझे पता है तुम्हें पहले वाले के बाद कैसा लगा? मैं चाता हूँ कि तुम दूसरा पढ़ो. मुझे लगता है कि सब ठीक होगा. दूसरा वोट मिला है, जेडन को. अरे नहीं. क्या? मैं काप रही हूँ. वो जो अपना ब्रीफ के सबसे पहले खोलने वाला है, वो है लर्विग. अगर इसमें वन मिलियन डॉलर्स हुए, तो वीडियो यहीं खत्म हो जाएगा. अगर कुछ नहीं हुआ, तो एक और राउंड होगा. गेम में मसा है. यह खाली है. तुम बहुत आगे तक आगे थे. मैं जानता हूँ तुमारा ब्लफ था. कोई बात नहीं. लर्विग एलिमिनेट हो चुका है. मत्वत वो बाकी हारे हुए सिपाहियों से मिल पाएगा और उनके साथ चैलेंज देख पाएगा. दूसरा राउंड शुरू हो चुका है. और एक बार फिर से सब की आँखों पर पट्टी लगेगी. हमने बैक्स शफल किये और बचे हुए प्लेयोज ने अपने अपने बैक्स चुने. तुम सब जानते हो क्या करना है? दस मिनिट का टाइमर शुरू करो. जेदिन क्या तुम्हें फिर से एक मिलेन मिले? लेकर उसने कहा वह तुमारे पास है. और उसने कहा था उसका खाली है. तो सब लोग जूट बोल रहे हैं. लेकिन यहां तीन के बैक खाली हैं और उन्हें साथ मिलकर एक मिलेन वाले का पता लगाना होगा. क्या किसी ने कुछ भी देखा? जैसे बाडी लेंगवेज? सिर्फ तुम ही हो जिसकी बाडी लेंगवेज पदली है तुम पहले से ज्यादा हिल रहे हो क्या तुम्हारे पास कुछ है? मेरे पास एक सूट कैसे? ऐसा भी हो सकता है कि तुमने खुद पेसे प्रेशर हटाने के लिए मुझे वोट किया हो? सही का, मेरे पास तो नहीं है शायद तुम्हारे पास भी नहीं है तुम्हारे पैसे यहाँ पर है या फिर यहाँ पर? हाँ मुझे लगता तुम्हारे पास ही होगी। तम्हे लगता है इसके पास है। अब तक का पहला इchtsा मिल्यों डॉलर का ब्रीफ केस है। मुझे असा है लगता कि वो पैसे उसके पास है। तुम किसे वोट करोगी। मेरे हिसाब से तुमने किसी को वोट किया और उसने खुद को वोट किया तो चार में से दो वोट हो गया मैंने ताय नहीं किया पता नहीं मेरे लिए तो इन दोनों के बीच 50-50 है मैं तुम्हें वोट दे सकता हूँ मुझे? क्योंकि स्टाटिस्टिक्स प्रॉबाइबिलिटी के इसाब से देखा जाए तो स्टाटिस्टिक लिए मेरे पास पैसे वापस नहीं आएंगे यह काफी दिल्चस पॉइंट है ठीक है जिसका भी ब्रीफ केस खोलना चाहते हो उसका नाम लिखो तो पहला वोट मिला है जेडन को और दूसरा वोट मिला अलेक्स को दोनों के बीच टाए तीसरा वोट भी जाता है जेडन को हमारा चौथा और आखरी वोट फिर से जेडन अगर इसमें एक मिलियन डॉलर्स हुए तो तुम तुरंथ जीट जाओगी शायद इसमें है ओ माई गॉड ओ वाव तुम कितनी शात थी मुझे तुम लगा तुम आउट होने वाली हो जीट तुम्हारी हुई वाव तुम ये पैसे अपने सब्सक्राइबर्स में कैसे बागने वाली हो आर्टिस्ट को बहुत से चुनोतिया जहलनी पड़ती है मैं स्यादा से जादा मैं आर्टिस्ट को ही आर्ट स्कूल बेज राचाहूंगी और इसी के साथ जेडिन अनिमेशन ने जीते हैं वन मिलियन डॉलर्स अपने सब्सक्राइबर्स के लिए सब्सक्राइब करो जल्दी सब लोग सब्सक्राइब करो